Hi everyone, this is Pawan Sharma. दो तीन दिन से जब भी हम निफ्टी और बैंक निफ्टी को एनालाइज कर रहे थे तो एक बात के ऊपर हम ज़्यादा फोकस कर रहे थे, वो ये था दैट कभी भी कोई स्टॉक हुआ, अगर वो गिरता है तो वो रुकता नहीं है, वो गिरता चला जाता है अगर स्टॉक में वीकनेस है तो। लेकिन अगर कोई स्टॉक आकर एक पर्टिकुलर लेवल पे गिरना बंद कर देता है और उसके बाद में दो तीन दिन तक उस लेवल को होल्ड कर लेता है तो वहां से हमारे पास Reversal के चांस ज़्यादा बन जाते हैं। ये जो Reversal वाला पैटर्न था ये banknifty में ज़्यादा क्लियर नज़र आ रहा था, निफ्टी ने थोड़ा सा लेट में कैचअप किया। तो आज की अगर जर्नी देखेंगे, आज की अगर ट्रेडिंग सेटअप देखेंगे तो banknifty ने ही Reversal पहले दिखाया है, निफ्टी तो बाद में उसको फॉलो कर रहा था because जितने भी बैंक्स थे जब वो राइज करेंगे तो निफ्टी ऑब्वियसली उनके पीछे पीछे चलेगा। तो कभी भी आगे आपको ऐसा लगे कि स्टॉक है, इंडेक्स है, अचानक गिरना बंद हो गया और दो तीन दिन तक उसी रेंज में ट्रेड करना शुरू कर दे, तो बस यहां से आपको एक Reversal मिलेगा। इन केस वो ऊपर के लेवल को ब्रेक करेगा, फर्दर फॉल तभी आएगा जब वो अपने लो को ब्रेक करना शुरू कर देगा। कल भी मैंने इस बात को डिस्कस किया था और वहां पे हमने बात कर रहे थे फॉलो थ्रू डे की, फॉलो थ्रू डे। तो अगर आपने कल का वीडियो नहीं देखा तो एक बार इस पार्ट को जरूर चेक कर लीजिएगा। इसका मतलब ये होता है कि कंसोलिडेशन चलती है एक से तीन दिन से और चार से सात दिन के बाद में एक ब्रेकआउट आता है। मतलब दो तीन दिन तक आपको वेट करना पड़ेगा, उसके बाद में कभी भी चार से लेकर सात दिन तक ये ब्रेकआउट आ सकता है। मॉर्निंग में जब हम बात कर रहे थे ट्रेडिंग की, तो मॉर्निंग में क्या हो रहा था आज, आ, हमने देखा कि 9:30 से लेके 10 ओ क्लॉक तक कोई मूवमेंट नहीं, फ्लैट, वही टिक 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 ऐसा लग रहा था कि कुछ होना ही नहीं है। उसके बाद में हमने ओपन इंटरेस्ट देखा, ओपन इंटरेस्ट में हमें लगा दैट निफ्टी में 19400 पे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग आपके पास में रेसिस्टेंस है, लेकिन धीरे धीरे बिल्ड हो रहा था। लेकिन banknifty में अचानक क्या हुआ, पहले नहीं था, banknifty में अचानक पुट राइटर एकदम एक्टिव हो गए और वहीं से हमने कहा था कि बाइंग शुरू हो गई है। ये मैसेज मैंने आपको टेलीग्राम पे प्रोवाइड किया था, तो अगर आप टेलीग्राम का पार्ट नहीं है तो आप जो है इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक अवेलेबल है, अदरवाइज ये हमारा टेलीग्राम है, इसको सर्च करेंगे तो आपको यहाँ मिल जाएगा। दूसरा, आपका बहुत सारा डिमांड था पेड टेलीग्राम को लेकर, पेड कम्युनिटी को लेकर, जहां पर आपको आ, दोनों तरफ टू वे इंटरेक्शन हो मिले, तो वो चीज़ हम आज एक्टिव हो गया है। तो थोड़ी देर में हो सकता है ये वीडियो जब आप देख रहे होंगे इसके साथ साथ में वो भी हम पब्लिश कर दें, तो उसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रहा हूँ। अगर आपने अभी नहीं मिल रहा है तो थोड़ी देर में अपडेट कर दूंगा मैं, तो वो भी आप देख लीजिएगा। और अगर अभी तक आपने हमें सब्सक्राइब नहीं किया है तो यार नए यूज़र हैं या बिना सब्सक्राइब किए अगर आप आगे बढ़ रहे हैं तो गलत है, आप सब्सक्राइब करके हमारे चैनल को सपोर्ट कर सकते हैं। बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जब भी हम नया वीडियो पोस्ट करेंगे उसको उसका जो है नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और भी लिंक अवेलेबल हैं, उनको भी आप फोकस कीजिएगा, तभी वीडियो में आगे बढ़िएगा। चलिए बात करते हैं कि कल हमारे लिए क्या क्या चीज़ें अवेलेबल हैं। पहले तो मैं काम कर रहा हूँ, मैंने रिसेंटली अभी जैसे यहाँ पर एक बड़ा सा फॉल आया था, उसके बाद यहाँ पर तो ये एक रीसेंट हाई हमारे पास ये है। इसके बेसिस पे अगर मुझे रिट्रेसमेंट प्लॉट करना हो तो मैंने पहले भी दिखाया तो फिर से दिखा रहा हूं मैं आपको, ये कुछ आपको ऐसे मिलेगा। इस रिट्रेसमेंट के अकॉर्डिंगली हमारा ये वाला लेवल अचीव हो गया है, दैट वाज 19450, और ये लेवल अब है अगला 19500 और ये निकल के आएगा 19550। तो जो Reversal है वो हमारा यहाँ तक पॉसिबल है, जरूरी नहीं कि यहाँ तक जाए, ये यहाँ से भी टर्न ले सकता है 19500 से, या अगर इसके ऊपर गया तो ये हमारा एक प्रॉफिट बुकिंग वाला जोन बनेगा। तो आप यहाँ से बाय करेंगे और यहाँ पर जब हम बात करें सेल ऑन राइज का, तो सेल ऑन राइज आपको इसके ऊपर मिल जाएगा, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, आज की क्लोजिंग अगर हम चेक करते हैं तो आज की क्लोजिंग है हमारे पास में दैट विल बी नाइन, सॉरी ये क्या वन डे का देखिएगा, सॉरी माय मिस्टेक, ये है नाइनटीन ट्रिपल फोर का, क्या फिगर है नाइनटीन ट्रिपल फोर। तो अब देखिएगा नाइनटीन ट्रिपल फोर, अब रिसेंटली नाइनटीन फोर एटी, तो जो आज का हाई था ये वाला, इसको आप ऐसे भी कर सकते हैं और इसको आप यहां से देखेंगे ना, ये वाला ये आ गया 420, तो नाइनटीन फोर एटी और नाइनटीन फोर ट्वेंटी, ये दो लेवल आपके लिए काम करेंगे। इसके ऊपर चाहता है तो आपको पता चल ही गया है कि 550 तक आराम से आ जाता है। आप अगर थोड़ा सा और वेट करेंगे तो आपको 500 का लेवल दिख जाएगा, दैट पुश करके नीचे आ रहा है, 480 पे होल्ड कर रहा है, दोबारा भाग रहा है, तो डेफिनेटली आप ट्रेड ले सकते हैं और अगला टारगेट आपका 550 बनेगा। नीचे की तरफ गिरता है तो 420 के नीचे आप आराम से सेल कर पाएंगे। और गाइस ये जो भी लेवल हम यहाँ डिस्कस कर रहे हैं बाय सेल रिकमेंडेशन नहीं है, आपको समझाने के लिए। In case you are taking any trade on this recommendation then you must consult with your financial adviser before taking those. चलिए बात करते हैं banknifty के बारे में। Banknifty में जब हम डिस्कस कर रहे थे ना अभी Reversal की, तो ये वाला पार्ट देखिए, इसने नीचे गिरा, यहाँ तक आया, इधर हमारे पास में एक जोन बना हुआ था 43,600 का, और उसके बाद में नोटिस करें यहाँ भी एक पहले काफ़ी हर्ड जो थी हर्डल था, उसको ब्रेक किया, और यहाँ पर देखिए पहले भी काफ़ी लंबा टाइम तक इस लेवल पे कंसोलिडेट किया है, तो हम पुराने लेवल को कभी मिस नहीं कर सकते। उसमें क्या हुआ था, एक दिन, दो, तीन, चार, पाँच, कल हल्का फुल्का ये पॉजिटिव ही था लेकिन हल्का फुल्का रेड कैंडल दिखाता, और आज देखिए क्या बढ़िया वाला जो है उसने रिवर्स किया है। इस टाइप के पैटर्न जब भी स्टॉक गिरना बंद कर दे और कंसोलिडेट करना शुरू कर दे, समझिएगा कुछ अच्छा ऊपर की तरफ या फर्दर अगर नीचे गिरता है तो कुछ बड़ी मूवमेंट आपको मिलेगी। तो अब कल क्या हमारे पास सिचुएशन है, कल सिचुएशन ये है, आज की जो हमारे पास 521 का हमारे पास हाई बना है, पहले तो इसको मैं 30 मिनट टाइम फ्रेम पे लेकर आता हूँ, देखिएगा ये कुछ ऐसे बनाया है इसने, ये है a kind of flag pattern.
तो यहाँ पर 44,550 का आप आराम से या 520 करना चाहें वो भी कर लीजिएगा, ठीक रहेगा। उसके ऊपर जाने के बाद में ये लेवल ब्रेक ऐसे करेंगे ना तो ज़्यादा ठीक रहेगा। उससे क्या पता चल जाता है हमें, इस ये लेवल ब्रेक हो जाता है ऐसे, तो अच्छी मूवमेंट ऊपर की तरफ मिल जाती है क्योंकि यहाँ सपोर्ट हमें दिखेगा। तो आप एक काइंड ऑफ फ्लैग पैटर्न बनाएंगे और उसमें जब वो हमारा जो टॉप लाइन है उसके ऊपर स्टॉक आके होल्ड करता है, वहां पर आप उसको डिप करने के बाद में बाय कर सकते हैं। और जो ये नीचे का लेवल है that is coming around forty four four hundred का लेवल, और अगर ये नीचे डिप करता है तो यहाँ पर आपका सेल बनेगा। तो ये आपका हो जाएगा बाय। और याद रखिएगा कल एक्सपायरी है, एक दिन पहले काफ़ी बड़ी मूवमेंट आ चुकी है। हो सकता है 90% जो अभी दिख रहा है वो ये है कि सेल ऑन राइज बनेगा। तो सेल ऑन राइज का भी मैं देख लेता हूं कि कहां पर आपके लिए ये लेवल निकल के आएगा। तो उसको आप कैसे करेंगे, आप एक काम करें, इसको आप वन डे टाइम फ्रेम पे पहले प्लॉट करते हैं और देखते हैं कि हमारे लिए क्या निकल के आएगा। इसको थोड़ा सा अगर हम पुराने लेवल को चेक करेंगे तो ये कुछ ऐसा नजर आएगा आपको। This is coming around forty four six fifty से लेके सेवन हंड्रेड के बीच में। तो अगर आपको फाइव ट्वेंटी पे बाय करना है तो पहला टारगेट आप सेवन हंड्रेड का रखिएगा। उसको अचीव होने के बाद में आप अपना स्टॉप लॉस टाइट जो है बहुत क्लोज कीजिएगा ताकि वापस से डिप हो तो छोटे से लॉस में निकल जाए। मतलब लॉस का मतलब होगा जो भी प्रॉफिट आपके पॉकेट में है वो थोड़ा सा आपको वापस देना पड़े। तो सेल ऑन राइज बन सकता है हमारा इस लेवल पे। This is coming around forty four forty four seven hundred. तो यहाँ पर सेल ऑन राइज दिख रहा है और अदरवाइज फोर्टी फोर फोर हंड्रेड के ब्रेक होने के बाद तो क्लियर सेल बनेगा banknifty के अंदर। स्टॉक सिलेक्शन में हमारा पहला पिक रहेगा इंडियन होटल। आज भी हमने इसको पिक किया था, बढ़िया वाली मूवमेंट मिली। अब इसको मैंने दोबारा क्यों पिक कर रहा हूं देखिएगा, ये कुछ ऐसे बना रहा है लेवल्स और ये जो लेवल निकल के आ रहा है this is something like four zero five. तो 405 के ऊपर ये एक ब्रेकआउट है, हालांकि क्लोज उसके ऊपर नहीं हुआ है लेकिन क्लोज 400 के ऊपर जा चुका है। तो कल अगर 405 को ब्रेक कर देता है तो अच्छी वाली मूवमेंट आपको मिलेगी पॉजिटिव साइड में, और अगर 398 को ब्रेक कर देता है ऊपर की साइड में तो वहीं पर आपको सेल मिलेगा इंडियन होटल के अंदर, इसीलिए हमने इसको पिक किया है। उसके बाद में अगला स्टॉक हमारे लिए रहेगा that will be Bharat Forge. अगर भारत फोर्ज को आप 30 मिनट टाइम फ्रेम पे देखेंगे तो ये कुछ ऐसा नजर आएगा। इसको मैं 30 मिनट टाइम फ्रेम पे ज़्यादा चेक किया था तो नोटिस करें एक बड़ी मूवमेंट, उसके बाद में मूवमेंट होने के बाद में ये कुछ ऐसे बन रहा है। This is a kind of flag pattern. तो ये आपका 1040 का जो लेवल है इसके ऊपर बाय इनिशिएट बनता है और नीचे ये 1030 का जो लेवल है ये ब्रेक होने के बाद में यहाँ पर आपको बनेगा सेल। तो भारत फोर्ज में आप अकॉर्डिंगली ट्रेड ले सकते हैं। उसके बाद हमारे पास आरती इंडस्ट्री है। आरती इंडस्ट्री में 30 मिनट टाइम फ्रेम पे नोटिस करेंगे ये लेवल को, यहाँ से इस लेवल पे डिस्कस करेंगे और अगर आप देखेंगे ये काफ़ी अच्छी मूवमेंट है और ये जो लेवल निकल के आ रहा है 464 के अराउंड है, नीचे की तरफ 46459 है।
तो यहाँ से ये अगर पूरा एक डिस्कस करते हैं तो ये एक राउंडिंग बॉटम बनता है। राउंडिंग बॉटम के जब हमारा जो टॉप होता है उसको अगर ब्रेक करता है कोई भी स्टॉक, उसको ब्रेकआउट जो माना जाता है, उसके बेसिस पर बाय बनेगा। In any case of failure will be sell in Aarti industry. उसके बाद आईसीआईसीआई बैंक, आईसीआईसीआई बैंक को नोटिस करें, ये रिसेंटली ब्रेकआउट आया आज, जैसे हमने पहले ये एक लाइन आप देख रहे होंगे इस पर। अब इस लाइन को मैं थोड़ा सा शिफ्ट कर देता हूं तो ये लाइन आपको मिलेगा यहाँ पर, समथिंग लाइक that. तो 965 यहाँ दिख रहा है और ये हमारा ऊपर की तरफ 970 दिख रहा है। तो 970 से लेके 985 का लेवल, तो 970 के ऊपर बाय बन रहा है और टारगेट हमारा 980 तक, और इसके ऊपर जाएगा तो 990 का बन जाएगा। नीचे की तरफ गिरते हुए ऐसा लग रहा है कि ये 962 से लेके 964 को अगर ब्रेक करता है, वन डे टाइम फ्रेम के अकॉर्डिंग थोड़ा सा लेवल चेंज हो जाएगा, तो उसमें अगर आपका ये होगा तो इसके नीचे आपका सेल बनेगा। तो गाइज ये रहेंगे हमारे स्टॉक एनालिसिस और Nifty bank Nifty analysis for tomorrow. और कल एक्सपायरी है, थोड़ा सा मार्केट वॉलेटाइल रहेगा, थोड़ा सोच समझ के चलिएगा। मिलेंगे अगली वीडियो में, until then guys take care, have a nice day, bye bye.